तो आज हम बना रहे हैं ये बहुत ही टेस्टी, क्रिस्पी और एकदम क्रंची करारे से macroni kurkure. तो कुछ सुनाई दे रहा है आपको कि कितने क्रंची बने हैं हमारे ये macroni kurkure? तो इन्हें बनाना तो एक बार ज़रूर बनता है।
हाय एवरीवन, मैं Dr.Alisha और आपका स्वागत है मेरे इस channel anyone can cook with Dr.Alisha में।
तो अगर आपको आज की मेरी ये macroni kurkure की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बाद इस घंटी को ज़रूर बजाइएगा। और घंटी बजाने के बाद ऑल वाली ऑप्शन को सिलेक्ट करना है हमें, ताकि मेरी सारी रेसिपीज़ के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सकें। तो इस macroni kurkure को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ ली है एक कप macroni. मैंने आज यहाँ ये macroni यूज़ की है इस स्नैक को बनाने के लिए। आप सेम स्नैक को ना पास्ता के साथ भी बना सकते हैं। तो जैसे एक कप macroni हमने यहाँ यूज़ की है, वैसे ही आप इसमें एक कप पास्ता ले सकते हैं। और पास्ता भी आप अपनी मनपसंद कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे पेने पास्ता या स्पाइरल शेप्ड, जो भी आपको पसंद हो या आपके पास हो, उस पास्ता के साथ आप अपने इस कुरकुरे को बना सकते हैं। पर मेरे पास आज ये macroni अवेलेबल थी तो मैं आज इसे macroni के साथ ही बना रही हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि अपनी इस macroni को ना हम उबाल लेंगे। तो उसके लिए एक पैन लिया मैंने यहाँ और इसमें डालेंगे चार से पाँच कप पानी और साथ में डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे इसमें और इसे अब हम ढक देंगे और इसे हाई फ्लेम के ऊपर पानी में उबाल आने देंगे। तो थोड़ी देर बाद आप देख रहे हैं कि पानी में अब उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे ये macroni. तो जब पानी में उबाल आना शुरू हो ना, तभी हमें macroni या पास्ता जिससे भी आप इसे बना रहे हैं वो इसमें डालना है। तो इस macroni को जनरली उबलने में सात से आठ मिनट लगते हैं और या इसका जो उबालने का टाइम है ना वो आपके पैकेट के पीछे इंस्ट्रक्शंस में भी दिया होगा, तो उस मुताबिक आप इसे उबाल सकते हैं। और हाँ, अगर आप इसमें पास्ता यूज़ कर रहे हैं तो उसे उबालने के लिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा, तकरीबन दस से बारह मिनट। तो आप उस तरीके से आप अपने टाइम को एडजस्ट कर लीजिएगा। तो macroni को हम हाई फ्लेम के ऊपर उबलने देंगे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए। तो मैंने अपनी इस macroni को तकरीबन आठ मिनट तक उबाल लिया है। अब हम इसे एक बार चेक करेंगे। तो हमारी ये जो macroni है ना, ये अब काफ़ी अच्छे से पक गई है, मतलब 80 टू 90 परसेंट तक पक गई है हमारी ये macroni. यानी कि जब हम इसे इस तरह से चम्मच से तोड़ के देख रहे हैं तो ये टूट भी रही है ईजीली, बट ये बहुत ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं है। तो बस हमें इसे इतना ही पकाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और अपनी इस macroni को एक छन्नी से छान लेंगे। तो इस तरह से macroni को छानने के बाद ये जो पानी निकला है इसमें से, इसे हम हटा देंगे और अपनी इस macroni के ऊपर डालेंगे थोड़ा सा नॉर्मल टैप वाटर, या चाहे तो आप ठंडा पानी भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से इसकी कुकिंग प्रोसेस यहीं रुक जाएगी और ये ओवर कुक नहीं होगी और ये थोड़ी ठंडी भी हो जाएगी। तो मैंने अपनी इस macroni को अच्छे से पानी से धो लिया और आप देख रहे हैं कि ये ठंडी हो गई है, मैं इसे बड़ी आसानी से हाथ लगा सकती हूँ। तो अब हम इसे छटकते हुए ना इसके पानी को निकाल लेंगे। ध्यान रखिए कि बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना है हमें इसे, काफ़ी देर तक पड़े नहीं रहने देना। तो बस इस तरह से छटकते रहेंगे और इसके पानी को हटा देंगे। तो आप देख रहे हैं कि अब छन्नी के नीचे से पानी निकलना बंद हो गया है। अब हम इसे शिफ्ट कर लेंगे एक बोल में।
तो macroni को इस तरह से बोल में निकालने के बाद अब मैंने यहाँ लिया है थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा मैदा। तो इन दोनों चीज़ों को हम macroni के ऊपर डस्ट करेंगे और इसके साथ इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। तो पहले डेढ़ बड़ा चम्मच मैं दोनों चीज़ों का ऐड कर रही हूँ। तो डेढ़ बड़ा चम्मच मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर और डेढ़ बड़ा चम्मच ही लेंगे मैदा। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अपनी इस macroni को कोट कर लेंगे। तो अभी मुझे ये जो कोटिंग है ये थोड़ी कम लग रही है तो मैं इसमें आधा चम्मच कॉर्नफ्लोर और ऐड कर रही हूँ और आधा चम्मच मैदा और इन दोनों चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इस macroni को मैदे और कॉर्नफ्लोर के साथ मैंने कोट कर लिया है और एक अच्छी सी ना लेयर आ गई है इसके ऊपर। और अब हम अपनी इस macroni को तल लेंगे। तो तलने के लिए तेल को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था और तेल जो है ना ये अभी मीडियम हॉट है, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं करना हमें अपने इस तेल को, एकदम मीडियम हॉट है। जब हम इसके ऊपर इस तरह से हाथ ले जा रहे हैं तो हल्की हल्की हीट फील हो रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं है ये। तो गैस को मैंने मीडियम के ऊपर सेट कर लिया है और अब इसी मीडियम फ्लेम के ऊपर हम इसमें डाल देंगे ये macroni. तो एक कड़छी से मैं ये सारी macroni इस तेल में डाल दूँगी और क्योंकि मैंने यहाँ थोड़ा चौड़े वाला पैन यूज़ किया तो एक बार मैं ये सारी macroni को मैं इसमें डाल दूँगी। आपके पैन में जितनी जगह हो उतनी macroni को आप तल सकते हैं। तो macroni को डालने के बाद ना मैंने इसे बस हल्का सा हिलाया ताकि जो सारी macroni है वो अच्छे से तेल में डिप हो जाए। और इसके बाद मीडियम फ्लेम के ऊपर ना हमें इसे दो मिनट तक इसी तरह से पकने के लिए छोड़ देना, बिल्कुल भी नहीं हिलाना इसे हमें, ताकि जो कोटिंग हमने इसके ऊपर की है ना ये एक बार अच्छे से सेट हो जाए। तो दो मिनट तक मैंने इसे पका लिया मीडियम फ्लेम के ऊपर। अब हम अपनी कड़छी से या किसी चम्मच से इसे हल्का हल्का इस तरह से अलट पलट लेंगे और इसी तरह से मीडियम फ्लेम के ऊपर ही पका लेंगे तब तक जब तक कि हमारे ये जो macroni है ना ये हल्की सी लाइट गोल्डन कलर की ना हो जाए। तो इस तरह से इसे पकाते हुए हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो मीडियम फ्लेम के ऊपर ही पकाएंगे हम इसे। तो थोड़ी देर बाद हमारी ये जो macroni है ये हल्की सी लाइट गोल्डन हो गई है। इसका जो कलर है ना ये आपको कैमरे में थोड़ा डार्क दिखाई दे रहा है, बट ये हल्की सी लाइट गोल्डन है, मतलब एकदम स्लाइटली पिंकिश से कलर की है ये। और हमें इसे इतना ही पकाना है, इससे ज़्यादा हमें इसे बिल्कुल भी नहीं पकाना, नहीं तो ये थोड़ी सी हार्ड हो सकती है। तो इसे हम फटाफट से इस तेल से निकाल लेंगे। तो तेल इसका अच्छे से निकल गया है। अब हम इसे एक बोल में डाल लेंगे और इसके बाद मैं एक बार आपको इसकी आवाज़ सुनाती हूँ कि ये कितने क्रिस्पी बने हैं। तो आपने देखा, ओ सॉरी I mean सुना कि कितनी अच्छे से क्रिस्पी हो गई है हमारी ये macroni. बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और एकदम ना क्रंची बनते हैं ये macroni kurkure. तो इसके बाद अब हम अपनी इस गरम गरम macroni के ऊपर ही इसके ऊपर ये मसाले डाल देंगे ताकि जो मसाले हैं वो सारे इसके ऊपर अच्छे से कोट हो सकें। तो मसालों में मैंने यहाँ लिया है एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर कलर देने के लिए और एक चौथाई छोटा चम्मच नॉर्मल मिर्च भी यूज़ की है, ये थोड़ा स्पाइसी फ्लेवर देगी इसे। और एक छोटा चम्मच चाट मसाला, एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा छोटा चम्मच सफ़ेद नमक और आधा छोटा चम्मच काला नमक। इन सारी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन मसाले की जो क्वांटिटी है ना इसे आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप तीखा कम खाते हैं तो नॉर्मल मिर्च को हटा सकते हैं, या आप नमक की भी क्वांटिटी को एडजस्ट कर सकते हैं, या कोई भी और मसाला आप इसमें अपना मनपसंद ऐड कर सकते हैं, जैसे कि अनियन पाउडर, गार्लिक पाउडर। तो इन सारे मसालों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब थोड़ा-थोड़ा करके हम इस मसाले को ऐड करेंगे और जितना ज़रूरत लगेगी उतना ही हम इसमें डालेंगे।
तो तीन छोटे चम्मच पहले मैंने इसमें मसाला डाला है, तो इसे हम अच्छे से एक बार मिक्स करके देखेंगे। तो मुझे ये मसाला बिल्कुल सफिशेंट लग रहा है और आप देख रहे हैं कि कितने अच्छे से हमारे ये जो सारे macroni है ये अच्छे से कोट हो गई है इस मसाले में। तो ये मसाला मेरे पास थोड़ा सा बच गया है, इसे आप रख सकते हैं और बाद में जब भी फिर से macroni बनाएं तो उसके ऊपर ये फिर से डाल सकते हैं। तो इसी के साथ हमारे ये macroni kurkure तैयार हैं, बहुत ही क्रिस्पी और एकदम क्रंची बने हैं। और कलर देख रहे हैं आप कि कितना अच्छा आया है इनके ऊपर। क्या लग रहा है आपको कि ये हमने घर पर बनाए हैं? और ये जो macroni kurkure हैं इसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये काफ़ी देर तक ख़राब नहीं होंगे। तो कैसी लगी आपको आज की ये macroni kurkure की रेसिपी मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।